अलो बच्चों, क्लास 11 इंगलेज अपन यहाँ पर पोट्रेट आफ लेडी की स्टोरी कर रहे थे आज इसका लास्ट पार्ट है जिसमें मैं क्वेश्चन आंसर बता रहा हूँ थोड़ा समय स्टोरी को रिवाइस कर देता हूँ पोट्रेट आफ लेडी स्टोरी के राइटार है खुश्बन सिंग वो अपनी ग्रेंड मदर के बारे में स्टोरी बताते हैं उनकी ग्रेंड मदर एक धार्मिक महिला है जो गाउं में उनके साथ रहती है और उसकी हर तकारते हेल्प करती है जब ऑथर याने खुश्बन सिंग गाउं से सहर के साइड शिप्ट हो जाता है तो दोनों की बीच में संबंद कैसे होते हैं खतमोना स्टार्ट करते हैं क्योंकि वह इंग्लिश मीडियम स्कूल में चला जाता है और उसकी ग्रैंड मदर याने दादी उसकी हल्प नहीं कर पाती है फिर ऑथर या खुश्बन सिंग विदेश चला जाता है और विदेश चला जाता है तो उसकी ग्रैंड मदर उसको सियाफ करने के लिए पर आती है विदेश चला जाता है और उनके संवन्द बहुत ही कम हो जाते हैं जब लोटके आता है तो ग्रेंड मदर बहुत खुशी मनाती है और उसकी देथ हो जाती है ये कहानी आपको मैं समझा चुका हूं उसी कहें दो तीन कोश्चन भी बता चुका हूं एक कोश्चन य लॉस्ट इसका मतलब यह है कि आप जैसे ऑथर की ग्रेंड मदर थी वैसे ही आप किसी अपने को जानते हैं और उनके बारे में जो उनके प्रती प्यार है और जो जा चुके उनके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं तो यह मैंने लिखा हुआ है जो मेरे बहुत प्यार करते थे और मेरी देख रहे करते थे वो रिटायर होने के पहले आर्मी में 20 साल तक करनल के रूप में देश की सेवा कर चुके है जब मैं छोटा था और स्कूल जाता था वो बहुत ही एक्टिव एस्मार्ट थे वो भूमने के जोगिंग करने के और बाहरी गेम खेलने के बहुत शकीन थे आप अर्ली इन दा वर्निग वो हमें तो वे जल्डी उटने के लिए प्रेड करते थे वह बिलीब करते थे विश्वास करते थे कि एक स्वास्त शरीर में ही स्वास्त मस्तिक्स निवास करता है। वो हमारे को एक्सराइज वगेरा कराने के बाद दूट और पोशक तत्तों से युक्त भोजन कराते थे और हमारे स्कूल जाने के लिए पढ़ाई करने के लिए पेडित करते थे। वोड़ इंक्वाइर वाट ही हैद बीन टॉट एड़ इसकूल जब फैर को लॉट कर आते थे वह पूछते थे कि हमने उनको हमने इसकूल में क्या पड़ा। वो बहुत जेंटल वट फॉर्म वो बहुत पॉलाइट थे लेकिन बहुत ड़पतिक थे हार थे। अच्छे आड़तों और अच्छा करेक्टर बनाने के लिए हमेशा एडवाइस देते थे। वो जब मैं बिदेश चला गया हार इस्टेडी के लिए उच्छे सिक्छा के लिए तो उनकी मत्ती हो गए। मैं उनको मिस करता हूं। असेंस अफ लॉस फिल्स मी वैनेवर आई साइसी इस पॉर्टेट ऑन दा वाल। उनके प्रती मेरे जो भावनों हैं उनके जो पॉर्टेट लगा हुआ घर में उनके प्रती जागरत हो जाती है। वर्ट हेज शियरफो लोक्स रिमेन मी टू टेक हाट एन फॉइट एन इस्टेगल ऑफ लाइट। लेकिन उसके कारण मेरे को एक नई चीज आती है कि मैं लाइफ का इस्टेगल करो और अच्छा आदमी बन सको। देखिए ये छोटे-छोटे आंसार है पॉर्टेट ऑफ लेडी के बारे में कॉश्चेन नमबर वन इसका मतलब यह है कि उस ओथर याने खुश्वन सिंग और उसकी ग्रांड मदर के बीच में कौन सी बासा में बात होती थी इसका मतलब क्या है उसकी ग्रेंड मदर बहुत जादा पड़ी लिखी नहीं थी इसले वो अपनी मदर लेंग्मेज मातर वासा पंजाबी में बात करती थी इसले लेंग्वेज डूपर आपके ओंड तो रिल्यटिव आपकी फैंग्मेज में किस बात करते थी जैनली अगर पड़े लिखें हैं तो इंग्लिस में ओफिश्यल लेंग्वेज में बात करते थी तो जनरली हम घर में हिंदी में ही बात करते हैं इक्सप्रेशन यूज़ इन यूर मदर लेंग्वेज फॉर आ डिलेपेटेट ड्रम वर्ड उसमें यूज़ हुआ है उसका मीनिंग आपको यहां पर एक्सपेस करके बताना है दा एक्सप्रेशन इन आवर मदर लेंग्वेज फॉर डिलेपेटेट ड्रम इस पॉर्डा ठोर ड्रम जो पॉर्डा ठोल ठोल हुआ है उसी को यहां पर इस वर्ड में यूज़ किया है यह बोल रहा है कि जब कोई घर में आता है तो आप किस भासा में किस तरीके से आप उनके सांग या गीत कैसे गाते हैं तो जब भी जनरली हमारे घर में कोई आता है या कोई युद्द से लटके आता है कालोनी में या शेहर में तो हम उसको अपनी लोकल लेंग्वेज में ही गाना या पोयान सुना के उसका स्वागत करते हैं यह देखें बच्चो मैंने यहाँ पर कॉश्चन और कुछ प्रेसिस दिये हुए हैं मैं आशेगरता हूँ कि आप लोग ने अंदर इस पूरे के पूरे कॉश्चेप्ट को पढ़ा होगा मैंने समरी दी हुई है मैंने कॉश्चन आंसर दिये हैं उनको पढ़ियेगा और यह कॉश्चन से इनको एक बार रीड करके यह फ्रेसिस हैं इनका मीनिंग मैजदा कॉलम बना के रखेएगा ठीक है नेक्स क्लास में अपन इसकी नेक्स स्टोरी फोटोग्राफी जो एक पोयम के फॉर्म में है उसको पढ़ेंगे